खन्नौत पुल के पास का ये एरिया है। ये खन्नौत नदी बह रही है। आप देख सकते हो यहाँ से पानी किस गति से बढ़ता हुआ लगातार और यहाँ के सारे मकानों में पानी घुस चुका है।
एक बार फिर से लोगों को बाढ़ का कहर प्रभावित कर रहा है। लोग डरे हुए, सहमे हुए। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट।
आप देख सकते हैं लाइव आपको दिखा रहे हैं इस कदर हम। पूरी तरीके से जलमग्न हो चुका है ये एरिया। ये खन्नौत नदी है शाहजहाँपुर की। लोधीपुर के पास से गुजरता हुआ ये जल स्तर लगातार ये दूसरी बार पानी छोड़ा गया है अत्यधिक वर्षा के कारण। अलर्ट जारी है यहाँ पर।
बाढ़ प्रभावित अब तक 11 जिलों में 18 लोगों की मौत हो चुकी है। मुख्यमंत्री कार्यालय की ओर से एक्स पर जारी पोस्ट के अनुसार मृतकों के परिजनों को चार चार लाख रुपए राहत राशि प्रदान की गई है। अब तक 30 पशुओं की हानि को लेकर प्रभावित लोगों को राहत राशि प्रदान की गई है। तीन हज़ार छप्पन मकान क्षतिग्रस्त हुए हैं। इस संबंध में राहत सहायता वितरित की गई है। मुख्यमंत्री ने बाढ़ क्षेत्रों में एनडीआरएफ, एसडीआरएफ और पीएसी टीमें तैनात करने के निर्देश दिए हैं। शाहजहांपुर जनपद में खन्नौत और गर्रा नदी में जलस्तर बढ़ गया है। अलर्ट जारी कर दिया गया है। साथ ही पड़ोसी जनपद बदायूं के उसैद क्षेत्र के गांव नौगवा और सहसवान के छह गांव टापू बन गए हैं। नरौरा से पानी छोड़े जाने से कछला में गंगा का जलस्तर खतरे के निशान से बावन सेंटीमीटर ऊपर चल रहा है। खतरे के निशान से ऊपर चल रहा है। यही हाल शाहजहांपुर जनपद का है। यहाँ पर भी खन्नौत और गर्रा नदी के बीच है बीच में और दोनों तरफ शाहजहांपुर के और खन्नौत नदियाँ हैं। यहाँ का जलस्तर बड़ा है। शारदा नहर का पानी छोड़ा गया है, जिसके चलते यहाँ के जो गर्रा और खन्नौत नदी के किनारे बसे हुए लोग हैं वो प्रभावित हैं। पिछली बार भी काफ़ी नुकसान हुआ था, इस बार फिर से पुनः एक बार कहर ढा रही है ये बाढ़ और पीड़ित हैं यहाँ के लोग।
दोस्तों आप देख सकते हैं एक बार फिर से खन्नौत नदी और गर्रा नदी का पानी बढ़ चुका है। अत्यधिक वर्षा होने के कारण डैम से पानी छोड़ा गया है और गर्रा और खन्नौत नदी एकदम लबालब चल रही है, अपना विकराल रूप धारण करती हुई। ये सारे घर, ये लोधीपुर रहने वाले लोग मकान खाली करके जा चुके हैं यहाँ से सुरक्षित जगह पर। और आप देख रहे हैं किस तरीके से ये बाढ़ से जूझते हुए एक बार पुनः फिर से ये कहर जारी है बाढ़ का लगातार।
और आइए आपको आगे दिखाते हैं। ये देखिए पूरी तरीके से भर चुका है पानी घरों में। साथियों देख सकते हैं आप, खन्नौत नदी के किनारे के मकान सारे डूब चुके हैं पानी से और बाढ़ का पानी जो है घरों में घुस चुका है। बाढ़ का प्रकोप एक बार पुनः कहर बनकर आया है यहाँ के रहने वाले लोगों पर। आप देख सकते हो पूरा जलमग्न हो चुका है ये लोधीपुर का इलाका पूरी तरीके से भर चुका है। पूरा पानी लगातार बढ़ता ही जा रहा है। आप देख सकते हो पानी का फ्लो, पानी का फ्लो लगातार बढ़ रहा है। और ये साथियों देख सकते हैं आप, लोधीपुर का इलाका पूरी तरीके से बाढ़ग्रस्त घोषित हो चुका है, बाढ़ से पीड़ित है। बाढ़ एकदम से लगातार कहर अपना ढा रही है। मेरे पैरों के ऊपर तक पानी जा रहा है। देख सकते हैं आप, ये घर पूरे डूब चुके हैं यहाँ पर और लगातार पानी इसका बढ़ रहा है। ये घर एकदम से डूब चुके हैं लोधीपुर के इलाके के। आइए थोड़ा सा आगे का आपको हम देखिए, आप देख सकते हो पानी जो है पूरी तरीके से फ्लो पानी का बढ़ता जा रहा है। सारे घर डूब चुके हैं यहाँ पर पानी इस तरीके से, इस कदर जल भराव है यहाँ पर बाढ़ की वजह से। पूरा इलाका, एक सारे मकान खाली हो चुके हैं यहाँ से। अत्यंत दयनीय स्थिति बनी हुई है यहाँ पर।
आइए देखते हैं अमृत विचार की ये रिपोर्ट। गर्रा खन्नौत व रामगंगा का जलस्तर बढ़ा, अलर्ट पर सिस्टम। शारदा नहर खंड के बाढ़ नियंत्रण कक्ष ने बड़े जलस्तर की रिपोर्ट की जारी। डीएम, एसपी, एसडीएम प्रशासन और एडीएम वित्त नदियों के जलस्तर पर नजर बनाए हुए हैं। रविवार को शारदा नहर खंड के बाढ़ नियंत्रण कक्ष की रिपोर्ट में गंगा नदी कछला घाट जलस्तर प्लस 0.190 बढ़ा, रामगंगा नदी चौवारी घाट का जलस्तर प्लस 0.530 बढ़ा, गर्रा नदी अजीजगंज पुल जलस्तर प्लस 100 बढ़ा और खन्नौत नदी का जलस्तर प्लस 015 बढ़ा हुआ है, दर्ज किया गया है। गंगा नदी में नरौरा बैराज में एक लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ सत्रह क्यूसेक पानी छोड़ा गया है। रामगंगा नदी में विभिन्न बांधों से साठ हज़ार एक सौ बाईस क्यूसेक व द्यूनी से गर्रा नदी में दो लाख उनसठ हज़ार सतहत्तर क्यूसेक पानी छोड़ा गया है। बढ़ते जलस्तर की चपेट में कई गांव। खुदागंज में गर्रा नदी में बढ़ रहे जलस्तर के चलते कई गांव बाढ़ की चपेट में आने की संभावना है। क्षेत्र में गांव होशीपुर के प्राथमिक विद्यालय गांव के कई स्थानों पर पानी पहुंच गया है। इसके साथ ही आधा दर्जन से अधिक गांव भी बाढ़ की चपेट में आ चुके हैं। बढ़ते जलस्तर को लेकर ग्रामीणों में भय का माहौल बना हुआ है। शहरी इलाकों में भी भय का माहौल बना हुआ है, परंतु अभी तक किसी प्रशासनिक अधिकारी ने इस संबंध में ग्रामीणों या शहरी इलाके के लोगों को अलर्ट के अलावा और कोई भी जानकारी यहाँ या सहायता टीमें नहीं पहुँची हैं। विगत माह आई बाढ़ में नौगवा, रामेश्वरगंज, गोटिया, इटौवा सहित कई गाँवों में फसलों को भारी नुकसान हुआ था और साथ ही जो नदियों के किनारे लोग रह रहे हैं उनके मकान ढह गए थे, काफ़ी नुकसान हुआ था खन्नौत और गर्रा नदी के किनारे के रहने वाले लोगों के साथ। आइए देखते हैं आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की एडवाइजरी जारी की गई क्या क्या है। लो लैंड एरिया में रहने वाले लोगों को अलर्ट कर दिया गया है। संबंधित क्षेत्र में चिन्हित बाढ़ चौकियों को अलर्ट व एक्टिव करते हुए कर्मियों की ड्यूटी लगाई गई है। प्रभावित क्षेत्रों में संबंधित अधिकारी व कर्मचारी भ्रमण पर लोगों को सूचित कर रहे हैं। चिन्हित बाढ़ राहत शरणालय को सुचारू रूप से संचालित करने के निर्देश दिए गए हैं। नाव व मोटर बोट की व्यवस्था तत्काल सुनिश्चित करा दी जाए। प्रभावित के लिए बिस्तर, भोजन, लंच पैकेट, स्वच्छ पेयजल, शौचालय आदि की व्यवस्था सुनिश्चित करें। रेस्क्यू टीम हेतु डीजल व पेट्रोल की व्यवस्था पूर्व से ही कर ली जाए। मेडिकल टीम व पशु चिकित्सा टीम आदि को एक्टिव कराएँ। ये निर्देश जारी किए गए हैं। आइए जानते हैं ये जल स्तर क्यों बढ़ा है, कैसे बढ़ा है और कहाँ से बढ़ा है। उत्तराखंड व प्रदेश में पिछले कई दिनों से हो रही बरसात के चलते देवनी व नानक सागर डैम से लगातार पानी छोड़ा जा रहा है, जिससे जनपद से गुजर रही नदियों का जलस्तर बढ़ने पर रविवार को एसडीएम ने क्षेत्र का निरीक्षण कर बारह मोहम्मदपुर गाँव से सटी नदी में कटाव रोकथाम का कार्य शुरू कराया। एसडीएम जीत सिंह राय ने बताया कि उन्होंने तहसील क्षेत्र के नदी से सटे कई गांवों का दौरा कर कटाव का जायजा लिया, जिसमें गाँव बरहा मोहम्मदपुर में नदी से होने वाले कटाव की आशंका चलते वहाँ नदी तट पर रोकथाम की व्यवस्था शुरू करवा दी गई है। एसडीएम राय ने बताया कि नदी के किनारे बसे गाँवों में पानी पहुँचने पर राजस्व कर्मियों की टीम को लगा दिया गया है। वह स्वयं भी निरंतर नजर रखते रखे हुए हैं। बाकौल एसडीएम अभी भी स्थिति सामान्य है। ये मिर्ज़ापुर का इलाका है, शाहजहाँपुर का गाँव है। यहाँ के गंगा, यहाँ पर रामगंगा और गंगा दोनों नदियाँ यहाँ पर बहती हैं। जलस्तर एक बार फिर से तेज़ी से बढ़ने लगा है। गंगा की बाढ़ का पानी स्टेट हाईवे पर चल रहा है। गंगा के तटवर्ती गाँव में बाढ़ का पानी दस्तक देने लगा, जिससे ग्रामीण भयभीत होने लगे हैं। गंगा की बाढ़ से तटवर्ती गाँव के लोगों की दुश्वारियाँ कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। लगातार बढ़ते हुए जलस्तर से खरीफ की फसलें बर्बाद हो रही हैं। धान, ज्वार, बाजरा, तिली, उर्द को काफ़ी नुकसान हुआ है। शनिवार से गंगा का जलस्तर लगातार बढ़ने से नदी उफाने लगी है।
बढ़ रहे जलस्तर के चलते एक बार फिर जलालाबाद शमशाबाद स्टेट हाईवे पर करीब दो फीट बाढ़ का पानी तेज रफ्तार से चलने लगा है। आवागमन में राहगीरों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। बाढ़ का पानी तेज रफ्तार से आबादी की तरफ बढ़ रहा है। आप सभी से निवेदन है, जो जो लोग इस नदियों के, के पास रहते हैं वो सुरक्षित रहें, सावधान रहें। अलर्ट जारी है, अपने आप को सुरक्षित जगह पर ले जाएं। धन्यवाद।